आज ही doubtnet आप download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत video solution पाओ Download now Hi friends, आज हमें करना है equation and in equation based एक problem तो देखो question है हमें कि x की हमें quadratic equation दी है y की हमें quadratic equation दी है और फिर हमें option के through बताना है कि x और y का relation क्या है पहले हम solve करेंगे x के लिए x square minus 6x is equal to 7 दिया है तो हम 7 को इस side ले आएंगे लिख देंगे minus 7 is equal to 0 इसमें क्या करेंगे x की value निकानला है middle term split कर देंगे 7 into 1 7 हो जाएगा 7 into 1 7 होता है देखो 7 के आगे minus है इसलिए हम subtraction process करेंगे ठीक है कि उसके factor को जब subtract करें हम तो क्या है middle term है which is 6x ठीक है तो x square minus 7x plus x minus 7 is equal to 0 हम 6x को ऐसे तोड़ के लिखते हैं कि उसका sign भी सही आए और साथी साथ जो हमें common factors चाहिए वो भी आ जाए तो x ले लो बाहर x minus 7 plus 1 ले लो x minus 7 is equal to 0 तो x minus 7 और x plus 1 is equal to 0 तो x की value आ जाएगी plus 7 और आ जाएगी minus 1 इसी के साथ हम करेंगे y के लिए solve तो देखो y का equation क्या है 2y square plus 13y plus 15 is equal to 0 लिख लो इसको 2y square plus 13y plus 15 is equal to 0 15 और 2 का multiplication होता है 30 इसके factors ऐसे होने चाहिए कि जब हम उसको जोड़े तो कितना आना चाहिए 13 आना चाहिए 15 into 2 होता है 30 तो ये बहुत ही basic सा hit and trial है क्योंकि आपको पते है कि 15 to the 30 होता है और 15 को एक second हम इसमें 15 और 2 नहीं ले सकते हैं क्योंकि अगर हम 15 और 2 लेते हैं तो हमें subtraction करना पड़ेगा और यहां पर में plus है तो हम ये वाला जो hit and trial है नहीं ले सकते हैं हमें कोई और combination try करना होगा इसलिए इसको hit and trial भी कहा जाता है तो 30 का अब हम factor निकालेंगे 2 15 जा ठीक है 5 3 जा 3 बन जा तो देखो 3 2 जा 6 हो जाएगा और ये 5 5 रह जाएगा तो 6 और 5 11 नहीं बन रहा है फिर देखो एक और चीज़ देखो 5 into 2 10 होता है और ये 3 यहां पर 3 का 3 रह जाएगा तो 10 plus 3 13 हो जाएगा तो हम यह ही factors लेंगे 10 and then 3 तो 2y square plus 10y plus 3y plus 5 is equal to 0 sorry 5 नहीं है 15 नहीं है ठीक है इसको और solve करेंगे 2y ले लेंगे common तो y plus 5 हो जाएगा उसी की तरह 3 ले लेंगे common again y plus 5 हो जाएगा ध्यान रखना बैने यहां पर गलती से 5 लिखा था यह actual में 15 है यह बार बार गायब हो जा रहा है पर यह 15 है ठीक है so 2y plus 3 y plus 5 is equal to 0 तो y की values क्या आ रही है 2y plus 3 is equal to 0 आ रहा है y plus 5 is equal to 0 आ रहा है तो देखो y आ जा रहा है minus 3 by 2 और y 1000 है minus 5 अब हमें relation बनाना है कि आखेर x और y की बीच में relation क्या है plus 7 है minus 1 है यहां पर minus 3 by 2 है यहां पर minus 5 है तो यह minus 3 by 2 को कैसे लिख सकते हो y will be equal to minus 0.6 हो जाएगा यह बिलकुल होगा sorry है मैंने यहां पर गलत लिखा है minus 0.6 नहीं होगा 2 से भाग दे दो 2 1s are 2 यहां पर 1 point लगाओगे 0 2 5s are 10 ठीक है sorry यह minus 1.5 है it is minus 1.5 तो देखो अब compare कर सकते है x की value है 7 वो तो definitely y के दोनों value से जादा है तो यहां यह सही है minus 1 है ठीक है अब important यह है कि क्या minus 1 minus 1.5 और minus 5 से बढ़ी है बिलकुल बढ़ी है minus 1.5 से भी बढ़ी है minus 5 से भी बढ़ी है number line में represent करके देख लो यह यहां 0 है यहां minus 1 होगा यहां minus 1.5 होगा और यहां कहीं minus 5 होगा क्योंकि यहां पर में जो यह minus sign लगा है वो इस तरह से increasing order में चलता है अप्शन में खोशते हैं इसको तो देखो option 1 नहीं पर option 2 हमारा correct answer है जिसमें लिखा हुआ है x is greater than by और यह हमारा answer भी है I hope यह question आपको clear था Thank you so much